Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि क्या Aapke Shatruओं को उनके कर्मों का फल मिलने लगा है या मिल रहा है, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। Kya Aapke Shatru अपना कर्मा भोग रहे हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो कार्ड निकल के आ रहे हैं वो आ रहे हैं एंजल ऑफ स्ट्रेंथ, डिसीट। तो क्या Aapke Shatruओं को उनके बुरे कर्मों का कर्मा मिल रहा है? रेंडमली एक कार्ड निकालूंगी यहाँ से, जो भी कार्ड आ जाए। तो यहाँ पर आ रहा है टेम्पल पाथ। क्या first chakra archangel Michael, third chakra archangel Chamuel, angel of love. Bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पर हीलर ऑफ the edges का कार्ड। ये जो रीडिंग है ये ऑल, अ, ज़ोडिएक साइन के लिए है, कोई पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन नहीं है इस रीडिंग में। तो यहाँ पर जो कार्ड आ रहा है वो आ रहा है completion, thunderbolt, master, compromise, breakthrough, slowing down.
Trust. Bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है एबंडेंस। कुछ कार्ड्स और हम लेंगे, एवरीडे विच ओरेकल से लेंगे कुछ कार्ड्स। यहाँ पर आ रहा है two of swords, death, eight of wands, nine of swords, seven of cups, sorry nine of cups, king of swords and four of five of swords. Bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पर एस ऑफ सोर्ड्स। न्याय मिलना आपके, आपके आ, ये कह सकते हैं आपने जितना भी ये कह सकते हैं कि जितनी भी परेशानी आपने झेली है दुश्मनों के कारण, शत्रुओं के कारण, या जो भी पीड़ा आपको शत्रुओं के कारण हो रही है उसका इंसाफ आपको मिलने लगा है। वो क्लैरिटी, जस्टिस आपको कह सकते हैं मिलना स्टार्ट हो गया है। और एबंडेंस, आपकी लाइफ में एबंडेंस आ रही है। हीलर ऑफ द एजेस का कार्ड, आप हील हो रहे हो, लेकिन शत्रु का जो है आपकी एनर्जी बता रही हूँ, हीलर ऑफ द एजेस का कार्ड है, मतलब आप जो है हील हो रहे हैं। और जब इंसान हील होना स्टार्ट होता है तभी उसको जो है उसके शत्रुओं को कर्मा मिलना स्टार्ट होता है। जब आप उन चीज़ों को भूल जाते हो, जब आप let go कर देते हो, सरेंडर कर देते हो ईश्वर के ऊपर, जब आप जो है अपने जीवन में मस्त हो जाते हो, सारे ग्रजेस, सारी परेशानी आप भूल जाते हो, तभी शत्रु को जो है कर्मा मिलना स्टार्ट होता है। This is my personal experience कि जब आप, जब आपको लगता है ना, जब आप परेशान होते हो, जब आप रोते हो, जब जब दुश्मनों के कारण, शत्रुओं के कारण जब आपको किसी तरह की परेशानी मिलती है, किसी तरह का ये कह सकते हैं लॉस होता है, तब आप जो है बहुत इरिटेट होते हो, बहुत लो एनर्जी, लो वाइब्रेशन में चले जाते हो। कई कभी-कभी हो सकता है आपको लगता हो कि ईश्वर ने आपके साथ इंसाफ नहीं किया है, ईश्वर आपके शत्रुओं को दंड नहीं दे रहा है, इस तरह से आपको हो सकता है फीलिंग आती हो, लेकिन उस समय उनको कर्मा नहीं मिलता, क्योंकि आपका ध्यान उस समय आपके शत्रुओं पर ही होता है। आप चाहते हो कि जल्द से जल्द शत्रु को दंड मिल जाए, आप चाहते हो कि जल्द से जल्द उसको उसके कर्मों की सजा मिल जाए, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपके चाहने से कुछ नहीं होता। यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि हमारी मर्जी से हो तो बेहतर हो, और हमारी मर्जी से ना हो तो और भी बेहतर। जब आपकी मर्जी से नहीं होता तो ईश्वर की मर्जी से होता है जो चीज़ें होती हैं। तो उस वक्त आप, हो सकता है आप इंतज़ार में रहते हो, आप वेट कर रहे होते हो, आपको ऐसा लगता है कि शत्रु को दंड मिल जाए, क्योंकि आप उस समय बहुत लो वाइब्रेशन में रहते हैं, बहुत दुखी रहते हैं, बहुत सैड रहते हैं, क्योंकि उस समय जो शत्रु का जो टाइम है वो बहुत अनुकूल चल रहा होता है और आपका समय जो है वो बहुत प्रतिकूल चल रहा होता है। तो शत्रु आपको कहीं ना कहीं जो है मात देने में लगा रहता है, कहीं ना कहीं आपको छोटा दिखाना, नीचा दिखाने में लगा रहता है, और आपको देख के लगता है कि देखो ईश्वर जो है इनके साथ, आपके साथ अन्याय, न्याय नहीं कर रहा। इस तरह की जब आपको फीलिंग्स आती हैं और उस समय आप बहुत लो वाइब्रेशन में रोते हो, कई बार कुछ लोग बद्दुआ भी देते हैं, कर्स भी करते हैं दुश्मनों को, लेकिन उनका कुछ ही नहीं होता, क्योंकि एक समय आने पर ही इंसान को उसके कर्मों की सज़ा मिलती है। जिस तरह से पतंग को ढील दी जाती ताकि वो बहुत फ्रीडम के साथ ऊपर आसमान में उड़ती रहे, उड़ती रहे, फिर अचानक से जब उस पेज को खींचा जाता है तो क्या होता है, पतंग टूट जाती है। तो इसी तरह से शत्रुओं को भी, जब शत्रु आपके साथ बुरा कर रहे होते हैं, जब शत्रु आपके साथ आपका को किसी तरह से हर्ट कर रहे होते, तब आपको ऐसा लगता है कि ईश्वर आपके साथ न्याय नहीं कर रहा, लेकिन ईश्वर उस समय शत्रु की पतंग को ढील दे रहा होता है। और ईश्वर को पता है, देखिए यहाँ पर मास्टर का कार्ड है, ईश्वर को पता है और वो जानना चाहता है कि ये किस किस हद तक ये गिर सकता है, ये किस हद तक बुरा किसी का कर सकता है। वो एक लिमिट जो है मास्टर, जो क्रिएटर, जो ईश्वर, जो परमात्मा जो है, वो देखना चाहता है कि इसको मैं ढील देता हूँ तो ये देखता हूँ कितनी हद तक नीचे गिरता है, ये किस हद तक जाता है। और अचानक से जब उसके बहुत ज़्यादा अति हो जाती है तब ईश्वर जो है उसकी पतंग की जो डोर है उसको खींचता है। तो यहाँ पर आपको कई बार ट्रस्ट नहीं होता, स्लोइंग डाउन का कार्ड है, है ना। आपको ऐसा लगता है कि बहुत समय जो है बहुत धीरे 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 चल रहा है। आपको अपने ऊपर, आपके ईश्वर के ऊपर विश्वास नहीं होता, आपको अपने कर्मों पर विश्वास नहीं होता, क्योंकि आपने तो अच्छे कर्म किए हैं, आपने किसी का दिल नहीं दुखाया, आपने किसी का बुरा नहीं किया, लेकिन सामने वाला कर रहा है, ये उसका कर्मा है, ये उसका, ये कह सकते हैं कर्म है, है ना। तो यहाँ पर फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। शत्रु आपको हराकर, शत्रु आपको नीचा दिखाकर सोचता है कि उसने बहुत बड़ा काम कर लिया, बहुत बड़ा तीर मार लिया और बहुत उसकी कह सकते हैं इस तरह से बहुत खराब सी एक स्माइल, मतलब जब हम किसी को धोखा देने के बाद एक स्माइल आती है ना, उस तरह की हंसी के साथ शत्रु जो है वह हंसता है, है ना। उसको लगता है अरे मैंने तो इसको धोखा दे दिया, अरे इसने तो, ये तो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मैंने तो इसको मात दे दी, बहुत खुश होता है। लेकिन डिसीट करता है, उसके बाद शत्रु को लगता है कि किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, उसने बहुत दिमाग से चला है, उसने बहुत दिमाग से चाल चली है, उसका कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, है ना, ऐसा सोचता है शत्रु। लेकिन ईश्वर जो है वो बहुत बड़ा है। टेम्पल पाथ का कार्ड है, हो सकता है आपकी पूजा, आपका की भक्ति, आप जो पूजा पाठ करते हैं, जो अच्छे कर्मा करते हैं, उनका फल आपको कहीं ना कहीं ज़रूर मिलता है। मतलब जब हम अच्छे कर्म करते हैं, जब हम पूजा पाठ करते हैं, किसी का बुरा नहीं करते, अपनी तरफ से किसी का बुरा नहीं करते, सामने वाला कर रहा है तो करने दो, इस अगर इंटेंशन से अगर आप रहते हो तो डेफिनेटली भगवान आपके आंसुओं का बदला जरूर लेता है।
आप स्थिति से कंप्रोमाइज़ कर लेते हो। आप जो है नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, कई बार आप बहुत दुखी हो जाते हो, आपकी रातों की नींदें उड़ जाती हैं और कई बार आपको ऐसा लगता है कि इन सब चीज़ों का अंत कब होगा, क्योंकि आप इन सब चीज़ों को भुगत भुगत के तरस बहुत क्या बोलते हैं, बहुत थक गए हो। तो यहाँ पर आपके शत्रुओं को डेथ का कार्ड है, ट्रांसफॉर्मेशन जरूर आता है जीवन में। अगर रात है तो रात के बाद सवेरा जरूर आता है और सवेरा है तो सवेरे के बाद रात जरूर आती है। इस तरह से नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन आपके शत्रु की लाइफ में हो रहा है, उसके जीवन में परिवर्तन हो रहा है, वो ईश्वर की तरफ से हो रहा है। उसकी लाइफ में स्ट्रगल्स आ रहा है, उसकी अब विशेष फुलफिल नहीं हो रही है, क्योंकि समय खराब, समय का पहिया जो है वो मुड़ता है हमेशा। जो चीज़ें आज थी वो कल नहीं हो सकती, जो कल थी वो आज नहीं हो सकती। इस तरह से जो है यहाँ पर एंजल्स कहीं ना कहीं आपको प्रोटेक्ट करते हैं। आर्क एंजल माइकल जो है हमेशा आपके साथ प्रोटेक्शन के लिए खड़े रहते हैं। साथ साथ आर्क एंजल शेमुल जो है हमेशा आपके साथ हैं, वो आपको कहीं ना कहीं जो है कहीं ना कहीं आपको हिम्मत देते हैं, कहीं ना कहीं आपको कॉन्फिडेंस देते हैं, कहीं ना कहीं आप उनकी वजह से, उनके सपोर्ट, उनकी ब्लेसिंग्स की वजह से आप हिम्मत नहीं हारते हो। और एंजल ऑफ लव जो है उनकी भी ब्लेसिंग्स आपको कभी ना कहीं मिलती है। एंजल ऑफ स्ट्रेंथ जिसे हम माँ शक्ति बोलते हैं, माँ काली बोलते हैं, उनकी भी ब्लेसिंग्स आपको मिलती रहती है। और जब माँ काली और दिव्य शक्तियों का साथ होता है तो जीवन में कोई भी आपका जो है बाल भी बांका नहीं कर सकता, है ना। एक समय था जब लोग आपको शत्रु परेशान करते थे, लेकिन अब कर्मा उनको मिलना स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि अब वक्त आ चुका है, ईश्वर ने जो है उनकी जो पतंग जो है उसको खींच ली है, है ना, और उनकी पतंग अब टूट चुकी है और अब ये कहाँ जाकर गिरेगी ये किसी को नहीं पता है। तो यहाँ पर थंडरबोल्ट का कार्ड है, देखिए यहाँ पर टॉवर मूवमेंट आपके शत्रुओं की लाइफ में आ रहा है। जिन चीज़ों को हम जवाब नहीं दे, सॉरी चीज़ों बोल रहे हैं, जिन लोगों को हम जवाब नहीं दे सकते उन लोगों को ईश्वर जवाब देता है समय आने पर, क्योंकि यहाँ पर डेथ का कार्ड है, यहाँ पर थंडरबोल्ट का कार्ड है। आपके शत्रुओं की लाइफ में एक मेजर शिफ्ट आ रहा है, मेजर चेंजेस आ रहा है।
चाहे वो कितना भी अपना दिमाग लगा लें, कितनी भी चालाकी दिखा लें, लेकिन उनकी लाइफ में स्ट्रगल्स आना स्टार्ट हो गया है। एक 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 के बाद एक एक के बाद एक कुछ ना कुछ परेशानियाँ स्टार्ट हो गई हैं। चारों तरफ से आपके शत्रु जो है वो परेशानियों से घिर चुके हैं। और आप जो हो, आपने let go कर दिया है, अब आपने छोड़ दिया है, क्योंकि आपने उनको ईश्वर के ऊपर छोड़ दिया है कि ईश्वर जि, जितना भी उन्होंने आपको कष्ट दिया है, जितना भी आपको उन्होंने रुलाया है, दुखी किया है, आपको इंसल्ट किया है, आपका अपमान किया है, उसका बदला जो है ईश्वर लेगा। आपने let go कर दिया है, आपने उनको एक तरह से फॉरगेट कर दिया, भूल गए हैं, ये कह सकते हैं आपने माफ़ कर दिया। माफ़ करके आप अब आप आगे बढ़ रहे हैं। और जब हम माफ़ करके आगे बढ़ने लगते हैं तो शत्रु को जो है कर्मा मिलना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि जब तक हम शत्रु के ऊपर फोकस करते रहेंगे that means हम उसकी शक्तियों को पावर दे रहे हैं। हम बार बार उसको देखते हैं कि उसको पता नहीं कर्मा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। कभी कभी होता है ना कि आप सोचते हो कि शत्रु तो बड़ा खुश दिखाई दे रहा है, इसकी लाइफ में तो सब कुछ अच्छा हो रहा है, इसको तो भगवान की तरफ से कोई दंड नहीं मिल रहा है। आप ऐसे सोचते रहते हो और बार बार जब हम किसी इंसान के बारे में सोचते हैं that means हम उसको पावरफुल बना रहे हैं, हम उसको कहीं ना कहीं शक्ति दे रहे हैं। और जब हम उसके बारे में सोचना छोड़ देते हैं, जब हम उसको भूल जाते हैं, जब हम ये सोचते हैं कि भगवान से बड़ा नहीं हो सकता ये इंसान और इसको दंड अवश्य मिलेगा समय आने पर, तो डेफिनेटली जब हम भगवान के ऊपर सब कुछ छोड़ देते हैं और भगवान के साथ हो लेते हैं और फॉरगिव करके जीवन में आगे बढ़ते हैं, उसी समय से शत्रु को दंड मिलना स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि शत्रु ने आपको बहुत परेशान किया, बहुत दुखी किया, कई बार बार बार, मतलब आपने हो सकता है बार बार माफ़ करके उनको गले लगाया हो, बार बार कंप्रोमाइज़ किया हो, बार बार आपने ये सोचा हो कि नहीं आज नहीं, ये कल जो है सामने वाला इस चीज़ को समझेगा, कल जो है इसको अपनी गलतियों का रियलाइज़ होगा। लेकिन इन शत्रुओं को जब उनकी गलतियों का रियलाइज़ नहीं होता तभी ईश्वर जो है कहीं ना कहीं से उनकी कमान अपने हाथ में ले लेते हैं।
और अब जो है आपके शत्रु बहुत परेशान हैं, बहुत परेशानी आ रही है, कई तरह से उनको मुसीबत हो सकता है वो आपको बता नहीं रहे हो, आपको पता भी कैसे लगेगा, क्योंकि शत्रु आपको थोड़ी बताएगा कि मैं परेशान हूँ, क्योंकि उसको पता है अगर आपको पता लगेगा तो आप तो खुश होगे ना। तो इसलिए वो किसी को शो ऑफ नहीं करता कि मैं कितना परेशान चल रहा हूँ, मैं कितना दुखी हूँ। बस ऊपर से वो सामने वाले को दिखाता रहता है, हंसता रहता है और बूस्टिंग करता, सॉरी बोस्टिंग करता रहता है। बोस्टिंग मतलब शेखी बगाता रहता है कि मेरी लाइफ में तो ये चल रहा है, मैं तो बहुत खुश हूँ, है ना, ताकि वो उन सब चीज़ों को छुपा रहा है जो दंड उसको मिल रहा है, जो पीड़ा वो भोग रहा है, उन सब चीज़ों को वो दबा रहा है। वो नहीं चाहता कि लोग जाने कि वो दुखी हैं, क्योंकि लोगों को भी पता है कि ये दुष्ट इंसान है। और जब लोगों को पता लगेगा कि इसकी लाइफ में ऐसा हो रहा है तो लोग डेफिनेटली कहेंगे कि इसने इसके साथ बुरा किया तो इसको इसका दंड मिल रहा है, फल मिल रहा है। तो इस कारण से जो उसके क्लोज होते हैं लोग, जो क्लोज फ्रेंड होते हैं, जो उसके रिलेटिव होते हैं, उनको पता रहता है कि इसकी लाइफ में क्या चल रहा है। क्योंकि जो दुष्ट लोग होते हैं ना, अगर वो आपके शत्रु हैं तो वो कभी भी अपने माइनस पॉइंट को कोशिश करेंगे कि किसी को भी पता ना लगे। अपनी गलतियों को हमेशा छुपाने की कोशिश करते हैं, अपने आप को सही बताने की कोशिश करते हैं दुनिया के सामने। तो यहाँ पर आपके शत्रुओं को दंड मिल रहा है, धीरे देर से ही सही बट मिल रहा है, क्योंकि उन्होंने आपके साथ धोखा किया है, उन्होंने आपके साथ चीटिंग की है, उन्होंने आपको रुलाया है। कई रातें आपने जो है रो रो कर काटी हैं, कई रातें आप पूरी नींद नहीं ले पाए हो इस कारण से। तो अब आपके शत्रुओं की लाइफ में जो है परेशानियां आनी स्टार्ट हो गई हैं। आपकी लाइफ में एबंडेंस आ रही है। देखिए यहाँ पर शेडो कार्ड आ रहा है माइजर। माइजर मीन्स ये लोग माइजर होते हैं। माइजर मतलब ये अपनी भावनाओं को किसी को नहीं बताते, खासकर जो बुरा समय चल रहा होता है वो नहीं बताते किसी को। तो आपके शत्रुओं की लाइफ में बहुत बुरा समय आ चुका है, उनको उनके कर्मों का फल मिलना स्टार्ट हो चुका है। कुछ लोगों को तो देखिए ऐसा भी होता है, अगर उनको ईश्वर दंड नहीं दे पा रहा किसी वजह से, तो कुछ नेगेटिव एंटिटीज भी उनके साथ कनेक्ट हो जाती हैं। वो नेगेटिव एंटिटीज जो है बदला लेती हैं कई बार। तो नेगेटिव लोगों की तरफ नेगेटिव चीज़ें जल्दी अट्रैक्ट होती हैं, नेगेटिव एंटिटीज जल्दी अट्रैक्ट होती हैं, तो इस तरह से उन्हें कहीं ना कहीं दंड जरूर मिलता है। और ये जो चीज़ें हो रही हैं नेगेटिव एंटिटीज़ वाली, वो पाँच परसेंट लोगों के साथ होती हैं।
तो आपके शत्रुओं को कहीं ना कहीं उनके कर्मों की सज़ा मिल रही है या मिल चुकी है, इस बात की श्योरिटी है। जहां आपने उनको भूलना, आपने कर्ज करना, आपने उन्हें ईश्वर की और छोड़ दिया कि ईश्वर इसको दंड देंगे, ईश्वर के ऊपर छोड़ दिया, वहीं से जो है उसको कर्मा मिलना स्टार्ट हो जाता है। कहीं ना कहीं उसके कर्मों का दंड उसको मिलना शुरू हो जाता है। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।